Hello friends, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ Red sauce pasta. ये रेसिपी बनाने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अब हम देखते हैं हमारे Red sauce pasta के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। यहाँ पे मैंने लिया है पास्ता, ये नॉर्मल पास्ता है। उसके अलावा सॉस बनाने के लिए मैंने लिए हैं 4 टमाटर और ये कश्मीरी लाल मिर्च है, इसे कलर बहुत अच्छे से आता है, तीखा कम रहता है। एक प्याज और लहसुन, प्याज और लहसुन को मैं चॉप कर लूँगी, टमाटर और लाल मिर्च को मैं बॉईल कर लूँगी। उसके अलावा मैंने लिया है बटर, ये अराउंड 1 टेबलस्पून है। उसके अलावा ऑलिव ऑयल है, कुटी काली मिर्च है, चिली फ्लेक्स है, ओरेगैनो, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट है। ये फ्रेश क्रीम है जो दूध के ऊपर से निकालते हैं। उसके अलावा चीज़ है। ऑलिव ऑयल की जगह आपके पास जो भी ऑयल अवेलेबल है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले हम बनाते हैं सॉस। उसके लिए मैंने पानी बॉईल होने रख दिया। जैसे पानी बॉईल हुआ उसमें टमाटर और लाल मिर्च डालें और 5 मिनट तक उन्हें बॉईल होने दिया। 5 मिनट बाद मैं इसे निकाल के ठंडा कर रही हूँ। अब एक और पैन में मैंने पानी बॉईल होने रख दिया। फिर उसमें मैंने डाला है इसमें पास्ता। पास्ता डाल के इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ऑयल और नमक। आप पैकेट के ऊपर जो भी इंस्ट्रक्शन है उसको फॉलो करना अगर आप पैकेट वाला पास्ता इस्तेमाल कर रहे हो तो। अब मैं इसको अच्छे से बॉईल होने देती हूँ। जब तक कि ये बॉईल होता है हम बनाते हैं हमारा Red Sauce. टमाटर को बॉईल करने के पहले मैंने इसके ऊपर से चीरा लगाया था। अब इसका मैं छिलका उतार रही हूँ। चीरा लगाने की वजह से छिलका उतारने में आसानी होती है। आप चाहो तो ये सॉस बना के पहले से फ्रिज में रख सकते हो। अगर आप सॉस बना के रखोगे तो पास्ता बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और ये लाल मिर्च कश्मीरी लाल मिर्च है, अगर आपके पास ये मिर्च नहीं है तो आप कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल के ग्राइंड कर सकते हैं, उससे कलर बहुत अच्छे से आता है। अब मैं इनको कर रही हूँ ग्राइंड। ये ग्राइंड हो गया, मैंने इसका अच्छा स्मूथ पेस्ट बना के रख लिया है। अब पास्ता भी ऑलमोस्ट बॉईल हो गया, मैं चेक कर रही हूँ पास्ता अच्छे से बॉईल हो गया। पास्ता को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, अदरवाइज़ जब हम लोग इसका पास्ता बनाएंगे तब ये एकदम खिचड़ी बन जाएगा, इसलिए हमें परफेक्ट इसे पकाना है। जैसे ये पक जाएगा उसके बाद मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा ऑयल। ऑयल डाल के मैं इसको मिक्स कर रही हूँ ताकि ये आपस में चिपक ना जाए। अब मैं इसको रख रही हूँ साइड में। साइड में रख के अब हमारे प्रिपरेशन रेडी है, हम बनाते हैं पास्ता। मैंने रखा है पैन, उसमें डाला है 1 स्पून ऑलिव ऑयल और 1 टेबलस्पून बटर डाल के मैं इसको मेल्ट होने दे रही हूँ। जैसे ये मेल्ट होगा इसमें मैं डालूँगी बारीक कटा लहसुन। लहसुन डाल के हमें इसको अच्छे से भुनना है। ये पास्ता बहुत जल्दी बनता है, बच्चों का तो ये फेवरेट डिश है, बच्चों का ही नहीं ये बड़ों का भी बहुत फेवरेट डिश है। ये जल्दी भी बनता है, आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हो, इवनिंग ब्रेकफास्ट, मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में भी दे सकते हो। लहसुन थोड़ा सा भुन गया, अब मैंने इसमें डाला है बारीक कटा प्याज। प्याज डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है। चाहो तो यहाँ पे वेजिटेबल्स का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर वेजिटेबल डालोगे तो वेजिटेबल डाल के भुनना, उसके बाद Red Sauce डालना। अब मैंने जो टमाटो वाला Red Sauce बनाया था वो डाल दिया। डाल के इसको अच्छे से मिक्स करते हुए 2-3 मिनट तक पकने दिया है। उसके बाद मैंने डाला है कुटी काली मिर्च, चिली फ्लेक्स, ओरेगैनो, नमक डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो जो सूखा लाल मिर्च होता है उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल के ग्राइंड कर लेना, बस हमारा चिली फ्लेक्स रेडी हो जाएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हमारा पास्ता जिसे हमने बॉईल करके रख लिया था। डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि सॉस और पास्ता आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसे मैंने मीडियम हाई फ्लेम पे अच्छे से मिक्स करते हुए 5 मिनट तक भुना है। 5 मिनट बाद पास्ता और सॉस आपस में अच्छे से मिक्स हो गए और हमारा पास्ता ऑलमोस्ट बन के रेडी है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ फ्रेश क्रीम। यहाँ पे आप चाहो तो मार्केट का क्रीम भी इस्तेमाल कर सकते हो। फ्रेश क्रीम डालने से इसमें क्रीमी टेक्सचर आता है, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ फ्रेश क्रीम जो हम लोग दूध के ऊपर से निकालते हैं। डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। मिक्स करके अब मैं इसके ऊपर डालूँगी चीज़। ये क्रीम और चीज़ दोनों ऑप्शनल है, आप सिर्फ इसी तरीके से Red Sauce में भून के ऊपर से धनिया पत्ती डाल के सर्व कर सकते हो, वैसे भी बहुत अच्छा लगेगा। अब मैं डाल रही हूँ चीज़। चीज़ डाल के अब इसके ऊपर मैंने डाला है बारीक कटा धनिया पत्ती। बस इसे मैं एक बार अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। हमारा Red sauce pasta बनके रेडी है। अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। ऑफ करके अब मैं इसे कर रही हूँ सर्व। हमारा बहुत ही tasty yummy red sauce pasta बनके रेडी है। आप भी ये पास्ता बनाइए। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.